हाय गाइस, मेरा नाम diptanu, आप सब देख रहे हो आप ही के चैनल diptanu shil को। दोस्तों आज के इस वीडियो पे इन स्ट्रीम एड का सबसे बड़ा अपडेट देने जा रहा हूं और इस अपडेट को लेके मैं भी बहुत दिनों से वेट कर रहा था कि ये अपडेट कब आएगा, कब आप लोगों को क्लियरिटी के साथ मैं बताऊंगा, क्योंकि बहुत सारे क्रिएटर को ऑलरेडी पता है कि अक्टूबर महीने में कुछ बड़ा होने जा रहा है Facebook प्लेटफॉर्म पे। आप में से बहुत सारे क्रिएटर ऐसे भी कहे हो कि अक्टूबर के बाद शायद Facebook का मोनेटाइजेशन प्रोसेस खत्म होने वाला है। मैं इस टॉपिक पे कुछ नहीं कहा, चुप रहा, क्योंकि मैं भी खुद वेट कर रहा था आखिर ऑफिशियली अनाउंसमेंट के लिए कि Facebook ऐसा क्या बड़ा करने जा रहा है आने वाले अक्टूबर में। अब देखो दोस्तों, अगर आप लोग मोनेटाइजेशन पे सेक्शन पे आते हो और इन स्ट्रीम एड पे क्लिक करते हो तो एक पॉपअप आपको नजर आ रहा होगा आपके मोनेटाइजेशन वाला इन स्ट्रीम एड के अंदर। आ रहा है कि नहीं आ रहा है जरूर comment सेक्शन में comment करके बताना। दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ है term update for in stream ad, यानी कि सबसे बड़ा अपडेट जो इस साल का होने जा रहा है वो होने जा रहा है इन स्ट्रीम एड के टर्म्स जो है, Facebook के जो रूल्स गाइडलाइन पॉलिसी है वो चेंज होने जा रहा है। और इस चेंज को एज ए क्रिएटर आप लोगों को समझना बहुत बहुत जरूरी है। यहाँ पे कहा जा रहा है कि Effective as of 6 October, यानी कि आने वाले 6 अक्टूबर में आप लोगों को इस टर्म्स को एक्सेप्ट करना पड़ेगा अगर आप लोग Facebook प्लेटफॉर्म पे कोई भी Facebook का मोनेटाइजेशन टूल को यूज करके पैसा कमाना चाहते हो, स्पेशली फॉर इन स्ट्रीम एड। दोस्तों यहाँ पे कहा गया है if you don't follow the terms for in stream ad, अगर आप लोग हमारे इन स्ट्रीम एड के जो टर्म्स है उसको फॉलो नहीं करते हो, you may not be eligible to receive any pay out for in stream ad, यानी कि अगर आप लोग हमारे टर्म्स को फॉलो नहीं करते हो तो आप एलिजिबल नहीं रहोगे इन स्ट्रीम एड के पे आउट को रिसीव करने के लिए। तो ये एक बहुत बड़ा बात इन स्ट्रीम एड के हवाले से Facebook ने कह दी। अब दोस्तों ये टर्म्स क्या है, क्या बदलाव होने जा रहा है, वो समझना बहुत जरूरी है। तो ये वो टर्म्स है जहां पे Facebook ने अपने टर्म्स गाइडलाइंस रूल्स को चेंज किया है, जो कि एज ए क्रिएटर आप लोगों को समझना बहुत बहुत जरूरी है। यहाँ पे दोस्तों ये जो तीन पॉइंट है, ये तीन पॉइंट को आप लोगों को समझना बहुत जरूरी है। हालांकि यहाँ पे तो बहुत कुछ टर्म्स के अंदर लिखा हुआ है, ऑलरेडी ऐसे भी चीजें टर्म्स के अंदर है, मैंने रीड किया है जो कि पहले से ही था, मगर नया क्या चेंज हुआ है, क्या टर्म्स पे बदलाव हुआ है, वो समझना एज ए क्रिएटर आप लोगों के लिए बहुत जरूरी है। तो मैं सबसे पहले ऊपर से बेसिक फंडा क्लियर करता हूं आप लोगों का, जहां पे Facebook कह रहा है द एड टूल्स, यानी कि एड टूल्स। एड टूल्स का मतलब है दोस्तों Facebook का जो डिफरेंट डिफरेंट मोनेटाइजेशन टूल होता है, जैसे कि इंस्ट्रीम एड हो गया, स्टार मोनेटाइजेशन टूल हो गया, ads on reels monetization tool हो गया, बोनस यानी कि परफॉर्मेंस बोनस टूल हो गया। ऐसे हर एक मोनेटाइजेशन वाला जो ऑप्शन है वो एक एड टूल के जैसा आप लोग समझ लो। यहाँ पे कहा गया है allow you to have Meta place ad into और अराउंड योर एलिजिबल कंटेंट। ये जो एड टूल हम लोग मोनेटाइज करते हैं, यानी कि जो भी मोनेटाइजेशन टूल से हम मोनेटाइजेशन करते हैं, करने के बाद हम क्या करते हैं, मेटा को अलाउ कर देते हैं कि मेटा हमारे जो एलिजिबल कंटेंट है उसके अराउंड एड प्लेस कर पाए। यहाँ पे लिखा गया है you may be eligible to earn a share revenue from ads. दोस्तों सबसे बड़ा जो पॉलिसी पे बदलाव होने जा रहा है आने वाले अक्टूबर सिक्स से, वो बात यहाँ पे ही लिखा गया। ये जो लाइन है ये समझना और आप लोगों को समझ के काम करना Facebook पे बहुत जरूरी है, नहीं तो बाद में आप लोग बहुत सारे लोग बहुत सारे दिमाग लगाओगे और कुछ भी कहते रहोगे। यहाँ पे सीधा सीधा कहा गया है you may be eligible to earn a share of revenue from ads determine at Meta sole discretion. अब इसका मतलब है, पहले दोस्तों टर्म्स पे क्या था, पहले टर्म्स पे था Facebook पे अगर आपके कोई भी एलिजिबल कंटेंट पे एड आता था तो Facebook वो एड का जो भी एडवर्टाइजर से उसको मिलता था उसका 55% आपको दे देता था और 45% Facebook खुद रखता था। मगर अब टर्म्स चेंज करके Facebook बोल रहा है you may be eligible to earn a share of revenue from ads. आपके साथ एलिजिबिलिटी अगर आप मान के चलोगे तो आपके साथ Facebook जो है वो एड का रेवेन्यू शेयर करेगा, मगर कितना प्रतिशत शेयर करेगा वो अब चेंज हो चुका है। अब यहाँ पे कोई ट्रांसपेरेंसी नहीं है कि 55% क्रिएटर को मिलेगा। अब Facebook कह रहा है ये हमारा मर्जी है हम कितना देंगे। यहाँ पे लिखा हुआ है determined at Meta sole discretion, यानी कि मेटा डिसाइड करेगा कितना आपको मिलेगा। वो एक रुपए भी हो सकता है, दो रुपए भी हो सकता है, तीन रुपए भी हो सकता है, दस रुपए भी हो सकता है, उसके हिसाब से जितना देना होगा उतना आपको देगा। आपको यहाँ पे कोई पैरामीटर जज करने के लिए नहीं रखेगा या फिर आपके लिए कोई ट्रांसपेरेंसी नहीं रखेगा कि हाँ इतना व्यू हुआ, इतना आरपीएम है तो आपको इतना मिलेगा। जो अपडेट जून 13 को Facebook ने कुछ कुछ क्रिएटर को दिया था इंप्लीमेंटेशन के तहत, टेस्टिंग के तहत, वो अपडेट Facebook रोल आउट करने वाला है 6 अक्टूबर से। यही मेन अपडेट है। हाँ जी, तो जून 13 को क्या अपडेट आया था? अपडेट यही था कि Facebook जो है आप लोगों का जो इनस्ट्रीम एड में एड इंप्रेशन आरपीएम बेस्ड आपको पे करता था, वो अब खत्म होने को आया है। आने वाले कुछ समय के बाद आप लोगों को आपके वीडियोस पे कितना व्यू आ रहा है उसके ऊपर मेटा के सेल्फ डिस्क्रिएशन से payment देगा, यानी कि व्यू के ऊपर बेस्ड करके payment दिया जाएगा। आप कितना व्यू पे कितना देगा उसका कोई ट्रांसपेरेंसी मेटा नहीं देगा आपको। यही सीधा सीधा ये अपडेट कह रहा है चीख चीख के। यहाँ पर कहा गया है delivered as a result of your ad tool election by clicking accept you agree to the following. आप उस टर्म को एक्सेप्ट करोगे तो आप बाकी के टर्म्स को भी एक्सेप्ट करते हो। और यहाँ पे सबसे डेंजरस टर्म्स जो मुझे लगा वो है पॉइंट जी। जी नंबर पॉइंट पे मैं जैसे ही आया मुझे बहुत ही डर लगा। आप लोगों को डर लग रहा है कि नहीं लग रहा है, जरूर comment सेक्शन में comment करके बताना। ये जो पॉइंट है ये नया है। यहाँ पे लिखा है there are no representation, warranty और गारंटी express और implied about how much और whether you will receive payment if your content is monetise. यहाँ पे कहा यही जा रहा है कि यहाँ पे कोई गारंटी वारंटी एक्सप्रेशन नहीं है, इंप्लाइज नहीं है कि कितना आपको और देगा भी या नहीं देगा आपके एलिजिबल कंटेंट मोनेटाइज है। तो यहाँ पे Facebook अपने ऊपर सब कुछ ले लिया है, फुल पावर अभी Facebook का है, मेटा का है, क्रिएटर का कोई पावर नहीं है, कोई ट्रांसपेरेंसी नहीं है। क्रिएटर जाके कहीं पे भी चीख नहीं सकते कि आप हमारे payment नहीं दे रहे हो, आप हमारे अर्निंग मार रहे हो, ऐसा कुछ नहीं कह सकता क्योंकि टर्म्स पे सीधा सीधा कहा गया है, कोई गारंटी वारंटी नहीं है आपको आपके एलिजिबल कंटेंट के लिए payment मिलेगा भी या नहीं मिलेगा। हालांकि मैं एक चीज़ आप लोगों को क्लियरिफाई करना चाहता हूँ, जैसे कि बहुत लोग सोच रहे थे अक्टूबर आएगा तो Facebook खत्म, वो खत्म नहीं हो रहा है Facebook. यहाँ पे मैं आप लोगों को क्लियरिफाई करने की कोशिश कर रहा हूँ कि क्रिएटर अभी भी रहेगा, अभी भी आप ढेर सारा पैसा कमाओगे, सिर्फ और सिर्फ जो आप लोगों को पहले ट्रांसपेरेंसी के साथ पैसा दिया जाता था वो अब Facebook नहीं देगा। यानी कि बिजनेस Facebook का अच्छा चलेगा, payment आपको अच्छा मिलेगा, क्योंकि आपको अच्छा payment मिलेगा, आप ज़्यादा कंटेंट क्रिएट करोगे तो उससे Facebook का भी रेवेन्यू बढ़ेगा, क्योंकि उसी वीडियो पे उसी कंटेंट पे Facebook फिर एड प्लेस करेगा। एडवर्टाइजर कहीं से भाग नहीं जा रहा है, एड आता रहेगा तो Facebook आपको पैसा देता रहेगा। अब पैसा जो Facebook देगा वो है कि Facebook का अगर प्रॉफिट ज़्यादा होगा तो आपके साथ रेवेन्यू शेयर जो है वो भी ज़्यादा होगा। Facebook का प्रॉफिट थोड़ा कम होगा तो आपके साथ जो रेवेन्यू शेयर होगा वो भी Facebook के तरफ से कम होगा। बस इसी के लिए Facebook ये सब टर्म्स पॉलिसी चेंजेस किया है। तो आप लोगों को एज ए क्रिएटर जो करना है वो पहले के जैसा ही के काम करते रहो, वीडियो पे ज़्यादा व्यू लाओ तो आपके साथ ज़्यादा रेवेन्यू शेयर होने का चांसेस रहेगा अगर Facebook का ज़्यादा प्रॉफिट होगा।
बाकी आप लोग क्या सोच रहे हो इस अपडेट को लेके जरूर comment सेक्शन में comment करके बताना। मिलता हूं अगले वीडियो के साथ, तब तक आप लोग खुश रहो, आबाद रहो और मैं प्रणाम करो दोस्तों, बाय।